डर अपने आप निकल जाएगा। चलो यहाँ पे आपको फाइंड आउट करना है square root of one minus two sine theta cos theta की वैल्यू। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, बता दो कोई ऑप्शन इसका क्या आंसर होगा, क्या ऑप्शन हो सकता है। इस वन की जगह, इस वन की जगह क्या हम लोग cos square theta plus sine square theta लिख सकते हैं, माइनस का two sine theta cos theta. ठीक है, ध्यान से देखो, क्या इस वन की जगह हम cos square minus sine square कर सकते हैं? कुछ लोग डी पार्ट बोल रहे हैं, कुछ लोग बी पार्ट बोल रहे हैं, सारे ऑप्शन बोल रहे हो आप लोग, सारे ऑप्शन बोल रहे हैं, ऐसे क्यों, ऐसा क्यों, इतना मतलब इतने आंसर क्यों आ रहे हैं? चलिए पोल में देख लेते हैं आप लोग क्या आंसर दे रहे हैं। अच्छा क्वेश्चन है, ट्रिकी क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, ट्रिक लग, ट्रिकी क्वेश्चन है, मतलब बच्चे परेशान हो सकते हैं, तो ट्रिक तो है भाई, तो जरा देख लेते हैं। तो भाई या बी पार्ट, हम्म, देखो यहाँ पे कैसे होगा ये बी पार्ट बता रहे हो। तो चलो देखो यहाँ पे अगर मैंने इस वन को cos square plus sine square लिखा तो क्या ये cos theta minus sine theta का होल स्क्वायर होगा? तो रूट से स्क्वायर कट जाएगा तो आंसर क्या आएगा, cos theta minus sine theta. तो ऑप्शन क्या आ गया, बी पार्ट। अब जैसे ही मैं बी पार्ट बोलूँगा ना, अब ए पार्ट देखो ज्यादातर बच्चों को आ रहा था, <laughs> कोई बच्चे चिल्लाने लगेंगे, कहेंगे सर आप बहुत गलत बात कर रहे हैं, मैं तो इस वन को लिखने जा रहा हूं sine square plus cos square, ये भी तो वन ही होता है, और ये माइनस का टू साइन कॉस है, तो मैं तो इसको लिखूँगा sine theta minus cos theta का होल स्क्वायर, तो मेरा तो आंसर साइन माइनस कॉस आएगा, मेरा तो आंसर ए पार्ट होगा। अब बताओ सर क्या किया जाए, ए पार्ट या बी पार्ट? जाहिर सी बात है यार दोनों कंफ्यूज हो सकता है कोई बच्चा, ठीक है, कि आंसर ए पार्ट होगा या बी पार्ट। ध्यान समझना मेरी बात, अगर आपने ये कॉन्सेप्ट समझ लिया तो जो बच्चे चिल्ला रहे हैं ना sir higher level questions, higher level, तो ये हायर लेवल है तुम्हारे लिए, ठीक है, समझ रहे हो कैसे? देखो आपको बोल रखा है कि थीटा की वैल्यू जो है वो जीरो से 45 के बीच में है, तो जब हमारा थीटा जो है वो जीरो से 45 की रेंज में होता है तो cos थीटा और sin थीटा में कॉस की वैल्यू बड़ी होती है, होती है ना, कॉस जीरो वन होता है, साइन जीरो जीरो होता है, cos thirty root three by two होता है, साइन थर्टी वन बाई टू होता है, तो कॉस बड़ा होता है। तो जिस जिस रीजन में जो बड़ा है उसको पहले लिखना है, ये ध्यान रखना है इस क्वेश्चन में। इसलिए मैंने कॉस को पहले लिखा, तो मेरा कॉस माइनस साइन आया, तो मेरा आंसर कॉस माइनस साइन आएगा। अगर यहीं पे एंगल 45 से 90 होता, सेम क्वेश्चन होता है, और ये एंगल 45 से 90 होता, ठीक है, 45 से 90, तो मुझे पता है कि sin थीटा की वैल्यू बड़ी होती है cos थीटा से, तो उस केस में मैं ये वाला लॉजिक यूज करता, यानी कि इसको साइन माइनस कॉस का होल स्क्वायर बना देता, तो मेरा आंसर ए पार्ट आता। लेकिन फिलहाल आंसर बी पार्ट आएगा। बहुत कमाल की बात तुमको मैंने बताई है, बहुत कमाल की, ठीक है। आया समझ में? क्लियर है? समझ में आ गया? क्लियर है आपको? कितने बच्चों को एक समझ में आ गया? मस्त क्वेश्चन लगा है, मतलब मस्त, मतलब बिल्कुल अलग लेवल का क्वेश्चन है। मतलब देख रहा हूँ, ये तो अच्छे अच्छे बच्चे गलत करते हैं, मतलब इसमें उनको लगेगा ए पार्ट इसका आंसर है, और ज्यादातर बच्चे तो वन को sine square plus cos square लिखेंगे और उनका आंसर तो ए पार्ट आएगा। ज्यादातर बच्चे तो इस क्वेश्चन का आंसर ए पार्ट बताएंगे, ठीक है, क्लियर। तो फिलहाल हमें समझ में आना चाहिए कि इसमें हम फिर से मैं शॉर्ट में समझा देता हूं कि यहाँ पे थीटा जीरो से 45 की रेंज में है और जीरो से 45 की रेंज में cos थीटा की वैल्यू बड़ी होती है sin थीटा से, इसलिए मैं कॉस को पहले लिख रहा हूं, साइन को बाद में। हालांकि इसका बहुत बड़ा मतलब एक कॉन्सेप्ट है क्यों मैं कॉस को पहले लिख रहा हूं, ये तो मैं आपको रटवा दे रहा हूं ना, कॉस पहले लिखना साइन बाद में, क्योंकि बड़ा है। लेकिन इसका और भी एक कॉन्सेप्ट है, वो आप इलेवन ट्वेल्थ में सीखोगे, अभी ज्यादा कंफ्यूज हो जाओगे इस चक्कर में। अभी शॉर्ट में समझ लो कि जिस पार्ट में कॉस बड़ा है तो कॉस को पहले लिखना है, अगर साइन बड़ा हो तो साइन को पहले लिखना है, ठीक है।